Hello everyone and welcome back to my channel. My name is Bushra Khan. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं नोट मेकिंग को। अब नोट मेकिंग करना बहुत ही आसान है, आप सिंपली इसको कर सकते हैं। इसमें क्या होता है कि आपको एक पैसेज गिवन होता है और उसके बनाने होते हैं आपको नोट्स। अब ये नोट मेकिंग है क्या? सो मान लो आप किसी शॉप पर शर्ट खरीदने गए और आपने बोला भाई शर्ट दिखाओ, तो शॉप वाला सारी शर्ट तो निकाल कर आपके पास रखेगा नहीं, वो दिखाएगा मेन मेन जो उसके हिसाब से आप खरीद सकते हैं। सो यही करते हैं हम नोट मेकिंग में। अब इसको करना कैसे है, इसके लिए ले लेते हैं एक पैसेज ताकि आपको साथ साथ करना भी आ जाए। सो ये आ गया हमारे पैसेज का फर्स्ट पैराग्राफ। अब आपको करना क्या है कि इसे रीड करना है ध्यान से। सो पॉज करके पढ़ लीजिए आराम से। अब इसके बाद क्या करना है, आपको इस पैराग्राफ से बनानी है एक हेडिंग और उसकी दो तीन sub headings, means main main points जो इस पैराग्राफ को कवर कर लें। अब अगर आपने पैराग्राफ ठीक से पढ़ा होगा तो आपको पता चल गया होगा कि फर्स्ट पैराग्राफ में टेलीविज़न के एडवांटेजेस के बारे में बताया है कि किस तरह से डिफरेंट डिफरेंट लोगों को टेलीविज़न हेल्प करता है। सो, ये हो गया हमारा फर्स्ट पैराग्राफ। अब हम क्या करेंगे कि एक हेडिंग डालेंगे। मान लीजिए आपने हेडिंग डाली टीवी हेल्पफुल टू पीपल। अब देखिए हमने टीवी लिखा, टेलीविज़न नहीं लिखा, मीन्स हमें नोट मेकिंग करते हुए एब्रीविएशंस का भी यूज़ करना होगा। तो फर्स्ट हेडिंग हमने डाली TV helpful to people. Okay, अब इसकी सब हेडिंग्स डालिए कि कैसे हेल्पफुल है। सो फर्स्ट लिखिए provides knowledge of outside world. Second आपने लिखी good programmes of science, medicine and arts. Third entertainment to the old and patients. और फोर्थ आपने लिखा language practice for non native speakers. याद रखिएगा कि आपने टीवी, प्रोग्राम और नॉलेज में एब्रीविएशंस यूज की हैं। अब आपने सारे पॉइंट्स फर्स्ट पैराग्राफ से रिलेटेड लिख दिए कि नॉलेज प्रोवाइड करता है आउटसाइड वर्ल्ड की, साइंस, मेडिसिन, आर्ट्स के प्रोग्राम भी आते हैं, ओल्ड और पेशेंट्स के लिए एक एंटरटेनमेंट का भी साधन है और नॉन नेटिव स्पीकर्स की लैंग्वेज प्रैक्टिस भी हो जाती है। तो ये ही नोट मेकिंग होता है, मीन्स आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखने होंगे। अब नेक्स्ट पैराग्राफ पढ़िए, आराम से पढ़िए पॉज करके। अब अगर आपने पढ़ लिया तो इसमें डिसएडवांटेजेस बताए गए हैं टेलीविज़न के, तो हम यही हेडिंग डालेंगे, हम लिखेंगे सीरियस डिसएडवांटेजेस ऑफ टीवी। अब इसकी भी सब हेडिंग्स लिख दीजिए किस तरह से नुकसान है। तो आप लिखिए people watch TV for six hours a day, means लोग छः छः घंटे टीवी देख रहे हैं। सेकंड पॉइंट डालिए children watch TV more than studying and sleeping, means बच्चे पढ़ने और सोने से ज़्यादा टीवी देख रहे हैं।
और थर्ड पॉइंट डालिए TV's influence negative, means TV गलत प्रभाव डाल रहा है, और नेगेटिव की भी आपने एब्रीविएशन लिख दी। अब बाकी का आप खुद करने की कोशिश करिएगा। तो इस तरह से आप हेडिंग डालेंगे और उसके मेन पॉइंट्स लिखेंगे और हमारी नोट मेकिंग कंप्लीट हो जाएगी। सो, इसके बाद आप क्या करिए कि सबसे टॉप पर लिखिए टाइटल, क्योंकि अब हमें पूरा पैसेज ठीक से समझ आ गया तो हम डालते हैं टाइटल, और मुझे टाइटल सूटेबल लगा पीपल्स एडिक्शन टू टीवी। अब इसके बाद आप एक छोटा सा बॉक्स बनाइए और जो भी एब्रीविएशंस आपने यूज़ की हैं उन्हें लिख दीजिए। इसके बाद आता है आपको पैसेज की समरी लिखने को। सो आप आठ से नौ लाइंस यूज़ करके इस पैसेज की समरी लिख दीजिए। समरी मीन्स आपको ओवरऑल इस पैसेज में क्या समझ में आया। सो, जो भी आपको समझ में आया हर पैराग्राफ से थोड़ी थोड़ी लाइंस निकाल लीजिए और समरी लिखिए और लीजिए ये हो गई आपकी नोट मेकिंग कंप्लीट। अब अगर किसी को प्रॉब्लम है कि समरी कैसे लिखूं, सो नो प्रॉब्लम, ये रही आपकी समरी, इसे अच्छे से देख लीजिए और प्रैक्टिस कर लीजिए। इसी के साथ अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care. और प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। एट द एंड ये रहा आपका पूरा पैसेज, आप चाहें तो इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।